तो दोस्तों जैसे कि मैंने community tab में अपना डाला था कि आप लोगों को किस topic के उपर में सबसे जादा वीडियो चाहिए तो आप लोगों में से बहुत सारी लोगों ने एक ही चीज बोला ताट girlfriend का phone को कैसे hack करना है तो यार आपका भाई आपका गुलाम है आप जो बोलोगी व किह सकते हो कि वो कितना देर तक-गात की इससे बाद की है कहांसे बात की ed और साथी साथ उनका कॉल recording तक सुन सकते हो और उसका photos phone का जितना भी है और अगर आप चाहते हो कि वह nenakilay तो उनका आप अपजी को भी तो प्लीज इस वीडियो को एंड तक दिखना तो हलो फ्रेंट्स माईने में इस शारिक तन्वीर और आम विलकमिंग यूर्ड मैं यूडिप चैनल अन्बॉक्स ग्यान तो बिना दाधा किसी चैनल वाल यह सब्सक्राव य्यूटिकश्ण आप दोधे인가 vinegar और में अन्सिर्फीट milk कर लेकिन मैं यह लोगों को आप दोनिया यह से काम dus हें और इसंसे बच सकते हों गया मैं आप लोगों को यह भी पताने वाले हो कि इस चीज से आप कैसे बच सकते हो तो प्लीज मैं आप लोगों से लास्ट टाइम रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि इसका आप कोई भी गलत फायदा बिल्कुल मत उठाना किसी के साथ भी चाहे वो गल्फ्रेंड हो आपकी या फिर आपके बेटा-बेटी या जो भी हो तो इसका गलत फायदा मत उठाना तो इस वीडियो के तरफ बढ़ते अब तो जैसा कि अभी नियो जनरेशन आ रहा है कोई भी फोन को कोई भी स्मार्ट फोन को हैक करना बहुत जादा असान हो गया है साथ ही साथ अगर आपके पास अगर कोई एंडॉइड फोन है तो इसको को किसी का फून को हैक कर सकते हैं किसी का फॉन के अंदर का का मॉंनितर सर्विस यह को पररेंटस बच्चो के मानेटर सकते थे उनका च्राइब था लगा किसे फीचर आपको प्रोवाइड कराता है कि आप पूरा का पूरा कांटेक्ट लिस्ट क्या है अर एक चीज यह तक ही उनका लाइव लोकेशन भी आप देख सकते हो देख सकते हो या फिसे बात कर रहें कितना देर बात कर रहें वह वह नंबर का नाम से कि उनका पूरा-पूरा कांटेक्ट लिस्ट क्या है एक चीज यहां तक कि उनका लाइब लोकेशन भी आप देख सकते हो या फिर एक मन तक वो कहां-कहां जा चुक है वो भी आप देख सकते हो इस एप के दूप यह बहुत जादा इजी चीज है कोई भी अराम से कर सकता है औ नाम से वह website में जाओ website में जाने के बाद आपको क्या गर्ना होगा कि login करना होगा login करके अपना password generate कर लीजे उसके बाद पिर आपको वह app को download करना होगा जैसी आप को download करोगे डाउनलोड करने के साथ ही साथ फिर आपको वहाँ पे स्क्रीन सारा पर्मिशन मंगेगा तो आप पहले skip कर दो और उसके बाद फिर सारा पर्मिशन उसका ग्राइंट कर दो पर्मिशन ग्राइंट करने के बाद आप अपना जो भी mail ID था वह डालकर password डालकर कर दो और फिर बूम वह एप आपके फून से गायब हो जाएगा पूरा का पूरा गायब हो जाएगा कोई भी वह एप को खोजी नहीं सकता यहां तक कि अगर आप सेटिंग में जाओ और फिर आप spy human type भी करोगे application folder के अंदर जाके तो भी आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला तो इन शॉट कोई भी पता नहीं कर सकता है कि वह एप आपके फोन में है भी या नहीं अब आप क्या कर सकते हो कि आप अपने computer screen पर जाओ computer screen पर जाने के बाद फिर आप वहां पे spy human.com यह site पर आ login आप जैसे ही करोगे तो जितने भी फोन के साथ आपने यह app और जमिला किया है वह सारा फोन आपको दिख जाएगा उसके बाद आपको जो भी फोन को monitor करना है आप वह फोन को tap करो और फिर उसका सारे detail आपके पास आजाएगा मैं पहली बता देतो हो यह paid version है तो starting का 48 hours किसी का भी privacy को hinder नहीं करना चाहिए मैंने भी जो वीडियो बनाया तो मैंने अपने दूसरा खुद का फोन को है किया ना कि किसी और का है किया है तो मैं आप लोगों को बतारो इसके साथ आप क्या कर सकते हो फोटो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया आप फोटो देख स कर सकते हो तो अगर आपके मन में है कि आप अपनी girlfriend के साथ असा करना चाहते हो तो यहार मेरे हिसाब से नहीं करना चाहिए लेकिन आप कर सकते हो अगर आपको चाहिए करना तो आप कर सकते हो यह बहुत जादा easy to use है कोई भी इसको आराम से यूज़ कर सकता है अब वीडिय क्या है इस एप से आप कैसे बच सकते हो और विसा बाते जैसे ही मैं अभी यह वीडियो बना रहे हूं आपको बता रहे हो तो आपके साथ आपकी गल्फ्रेंड भी वीडियो देख सकती है और अगर आपकी गल्फ्रेंड ऐसा आपके साथ कर दिया आपके फून के साथ तो फि आप सेटिंग में जाकर application के अंदर जाओ और application के अंदर जाकर यह क्या app करता है कि अपना नाम चेंज कर देता है ठीक है app का तो आप application के setting के अंदर जाकर search करो safe service safe service नाम का यह एप से रहता है तो safe service जैसी आप search search करोगे फिर आपको आजाएगा आने के बाद आप इसे अनिन्स्टॉल तो नहीं कर सकते हो यह मजबूरी आप क्या कर सकते हो permission में जाकर permission में जाकर सारे चीज़ को disable कर दो और जहां तक हो सके आप इसे disable कर दो और उसके बाद यह कुछ भी आपका नहीं देख सकता है उसके बाद से लेकिन अब आपको टेंशन है कि यार मेरा पहले का सारा चीज अगर देख लिया तो तो यार आप कर सकते हो आप अपने फोन के सारे कॉंटेंट को कहीं और पर डालके और फिर अपने फोन को फॉर्मिट कर सकते हो उसके बाद फिर आपको कोई भी कुछ भी नहीं कबार सकता है तो उमीद आपको यह नॉलेज्ज यह हैकिंग से रिलेटेड नॉलेज्ज पसंद आये हो यार पसंद आयों तो प्लीज यार भाई के मैने दिखकर बड़ा सा लाइक कर देना ताकि भाई का सचाती और चौड़ा हो जाए कोई भी सलाई या सुझा है तो प्लीज करन बाक्स में जरूर बताना कॉज इस टाइब करना बहुत सारे रिसर्च करना पड़ता है और बहुत तिल देन हवे ना इस्टे और मॉजड़ा हो लाइक कर देना यार प्लीज